जय Hind, welcome to AP sir classes. AP sir class के यूट्यूब चैनल में आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग दीपावली पर्व क्यों मनाया जाता है इसके बारे में समझने वाले हैं और यह पर्व हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंस रखता है इसके बारे में हम लोग समझने वाले हैं। पहली चीज़ तो यह कि दीपावली का पर्व दीपों का पर्व है। आप कोशिश कीजिए कि कुम्हार के बने दीप ही जलाएं, जिससे वातावरण की शुद्धि भी रहती है और साथ ही साथ कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी शो होती है। ठीक है, तो यह चीज़ आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। और महत्वपूर्ण चीज़ें तो यह रहेंगी कि इस दीपावली के पर्व को मनाने का तथ्य क्या रहता है। जैसा कि आप सभी को पता है, यह बातें कहीं ना कहीं प्रचलित हैं कि भगवान राम जो है वह चौदह वर्ष के वनवास काट करके और रावण का वध करके जब आप अयोध्या नगरी में वापस आ रहे थे तो उसी दरमियान में अयोध्या वासियों ने इस पर्व को एंजॉय किया था जिसका नाम दीपावली का, दीपों से उनको सजाकर स्वागत किया था, जिसी पर्व का नाम दीपावली नाम से जाना जाता है। अनरत यह बात तो कथ्यतः सत्य तो है, लेकिन उतना अधिक मात्रा में सत्य नहीं है। बहुत से पुरानी कथाओं में यह बातें भी कही गई हैं कि लक्ष्मी जी जो थी वह समुद्र मंथन के दरमियान इसी दिन को उनकी उत्पत्ति हुई थी। और साथ ही साथ यह भी प्रचलन बात आती है सामने कि इस दिन लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा क्यों करी जाती है। लक्ष्मी की पूजा तो समझ में आती है, गणेश जी की पूजा करने का क्या तात्पर्य है। देखिए, आज हम आपको बताते हैं कि गणेश जी और लक्ष्मी जी की पूजा करने का तात्पर्य क्या है। महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि जब लक्ष्मी जी का जब वहन हुआ तो उन्हें उनको एक संतान की आवश्यकता थी, जिसके लिए वह शिव जी के पास जाती हैं। शिव जी के पास जाने के बाद वह शिव जी से कहती हैं कि अपने गणेश जी को हमें सौंप दीजिए। पार्वती जी कहीं ना कहीं इस बात से खफा रहती हैं कि यह इनका देखभाल क्यों रख सकती हैं, क्योंकि लक्ष्मी तो एक जगह कभी टिकने वाली तो है नहीं, तो आखिर यह कैसे इनको ले सकती हैं। तब उन्होंने ये प्रण दिया कि जहाँ भी मैं रहूँगी तहाँ मेरे साथ ये गणेश जी साथ ही साथ रहेंगे। इसीलिए जब भी आप पूजा इनकी करते होंगे तो गणेश जी और लक्ष्मी जी की ही पूजा की जाती है दीपावली पर्व में। ठीक है, यह बातें काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको समझ करके। अब बात आती है कि दीपावली पर्व में हमें किस तरह से रहना चाहिए। पहले चीज़ तो वातावरण हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर जो वातावरण की शुद्धि ना रहे तो कहीं ना कहीं हमारा जीवन भी नहीं रह पाएगा। आप साइंस के स्टूडेंट सभी हैं और आपको यह बात तो पता होगा कि हमारे जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की मात्रा होना बहुत ज़रूरी है। अगर जो आप पटाखे फोड़ेंगे या बहुत से ऐसी आतिशबाजी का यंत्र आप कोई भी यूज करते हैं तो उस दरमियान में बहुत अधिक मात्रा में गैस निकलती है। मैंने इससे पहले एक वीडियो में आपको बताया था कि पटाखे कैसे बनाते हैं, तकरीबन दो साल पहले। आई बटन क्लिक करके उस वीडियो को आप देख भी सकते हैं, वह आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी कितनी एक्सपोजर चीज़ें यूज करके उसको बनाया जाता है। काफ़ी खतरनाक साबित हो सकता है आप सभी के लिए। तो कोशिश की कम से कम मात्रा में आप लोग कोशिश कीजिए कि पटाखे का एक सेवन करें, अनरत सेवन ना करें तो काफ़ी उचित है। ठीक है, कोशिश कीजिए दीपक जलाएं।
जिससे वातावरण की शुद्धि भी रहेगी, देखने में अच्छा भी लगता है। पतंग को पता रहता है कि उसका अंत एक कचड़े में ही है। पतंग को पता रहता है कि उसका अंत एक कचड़े में ही है, लेकिन फिर भी वह कोशिश जरूर करता है कि एक बार तो जरूर मैं आसमान छोड़ूं। आप भी कोशिश हमेशा यह कीजिए जिससे अपनी ऊंचाइयों को हमेशा बुलंद रखिए। के लिए जो काफ़ी गुमान रखते हैं अपने आप में पढ़ाई में, बहुत से बच्चे ऐसे भी हमें मिलते हैं जो बच्चे काफ़ी ओवर कॉन्फिडेंस रखते हैं, टीचर से भी ओवर कॉन्फिडेंस रखते हैं कि मैं बहुत ही ज़्यादा यूनिक और बहुत ज़्यादा जानकार हूँ। ऐसा नहीं करते। आपको मैं छोटी सी लाइनें बताने वाला हूँ। छत को भी बहुत गुरूर था छत होने का, एक मंजिल और बन गई फर्श बन गया। इसीलिए कोशिश कीजिए आप सभी गुरूर ना कीजिए, किसी चीज़ का घमंड नहीं होता होना चाहिए आपकी। तूफान ज़्यादा होती है तो कश्ती डूब जाती, घमंड ज़्यादा होता है तो हस्ती डूब जाती है। इसीलिए कोशिश कीजिए हमेशा कि घमंड ना करें। आपके लिए गुरु ही सर्वश्रेष्ठ होता है। गुरु के द्वारा दी गई हर ज्ञान आपके लिए अमृत के समान होती है। कोशिश यह कीजिए कि जो भी गुरु आपको बताते हैं उन सभी बातों का अनुसरण कीजिए। I hope इस वीडियो के माध्यम से आपने दीपावली के तथ्य को भी समझा होगा और ये दीपावली कितनी महत्वपूर्ण आप सभी के लिए, इसके बारे में भी जानकारी इकट्ठा की होगी। तो ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा और इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ दीपावली पर्व में जो भी मैंने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उन सभी का फॉलो कीजिएगा। आप सभी पर्यावरण को सुरक्षित रख सकें। धन्यवाद। जय हिंद।